आपका स्वागत है आज आपके साथ मैं कृष्णा सेंडे सबसे पहले ना जर आज की हेडलाइस पर रविवार को पल्स पोली अभ्यान का दूसरा चरण जिले में एक लाग ब्यास्ती हजार बच्चों को पिलाए जाएगी दवा स्वास विभाग के तीन संगटनों की हर्तान ने बड़ाई समस्या सीएशेमों ने कहा कर ली गई है वेकलफिक वेवस्ता डोंगरिया इस्तीत आदिवासी समाज की कुलदेवी के मंदिर में असमाजिक तत्वने की मुर्ति खंडित आदिवासी समाज में भारी आक्रोश जेले वाशों की फिर टूटी आस बालागार समनापूर्टेंड का सुभारम कारिकरम हुआ स्तगित सोशल मीडिया पर रेल मंदल के माद्यम से कारिकरम हुआ ता फ्लैक्स सोशल मीडिया में ही कारिकरम में लगा वीरा बारवी की परिक्षा में धराये पाच नकल्ची बीस हजार से अधी परिक्षारतियों ने हल किया अंग्रेजी और संस्कर्ट का परचा और इंडियन मेडिकल एसेशेशन द्वारा एनेमसी के प्रस्ताओं के इरोध में रवीवार की सुबह निकाली जाएगी साइकल रेली अब समाचार विस्तार से राश्ट्रिय पल्स पोलियो अभ्यान का इस वर्स का दूसर शरन 11 मार्श रवीवार को है इस कारेक्रम को सफल बनाने के लिए स्वास्त विभाग द्वारा वागपक तर्यार्य की जा रही है लेकिन स्वास्त विभाग के तीन संगठनों द्वारा हरताल पर होने से यह पल्स पोलियो अभ्यान का किर्यानिमन के लिए परिशानी बढ़ गई है आपको बताए रविवार को पल्स पोलियो अभ्यान के तहट जीले में एक लाग ब्यासी हजार बच्चों को पोलियो रोधी दवाय पिलाई जाएगी इस कारेक्रम के प्रती लोगों को जागरू करने के लिए शनिवार को एक रैली निकाली गई आपको बताए वर्तमान में स्वास्त विभाग के तीन संगटन सवीदा स्वास्त करमचारी संग, निव बहुत देश्य स्वास्त करमचारी संग और आशा कारेकरता संग हरताल पर है ऐसी स्थिति में इस कारेक्रम को लेकर परेशानी बढ़ सकती है इस बारे में चर्चा करने पर हरताल कर रहे सवीदा स्वास्त करमचारी संग के उपाद्यक संजय तुर्कर ने कहा कि पलस पुलिय कारिक्रम में उनके संगतन्की कोई भागीदारी नहीं रहेगी को अपना सहयोग दे रहे हैं और हरे कारेकरम को आगे बढ़ाने में हमारी भूमी का जूर रही है वह त्यूर्तम रही है और मद्य प्रदेश्ट ने कई बार स्वास्तवी भाग ने कई बार इस पर केंदर सरकार से इनाम भी प्राप्त किया है कि आपके कारी उत्रश्ट रहे हैं चाहे मातरब्रत्ति हो सिसुमरत्ती हो तीका करन हो बहुत सारे राश्टी खाए हैं हमने अपने जितने सबी कारेकरम है बच्चों की सेवाई हैं तीका करन डिलिवरी पॉइंट की एने विए विकट दो हजार तेरा से चाउदा पंदरा सोला हर साल हमने हर्ताल करके अपने जायज मांगों को रखा हमने बहुत बार मोका दिये बीचबीच में अपने ग्यापन विसूपा कि हमारी बातों को आप मा मुकाम पर आगे खड़ा हुआ है कि उसका बहुत से असुरक्षित है अपरे जल जैसे हूप रता को लगा करके हमारी बीच के सातियों को हटाया जा रहा है और अशे बहुत सारे हमारे सातिय हैं जिनको दिसकाजित किया गया है तो इस प्रकार की प्रता का जो चलन आया है स इसी तरह निव बहुत देशे स्वास्त कर्मचारी संग के पदादिकारी आनन तूरकर का कहना है कि जब तक उनकी सभी मांगे पूरी नहीं होगी महा सासन के किसी कारिक्रम में शामिल नहीं होगे हमारी मुक्के तहा दू मांगे है एक बेदर मिसंगती और दूसरी है जो हमारे कैटर के लोग समीता में सासन के ताहत जो कारे रत है उन्हें तच्छन उसी देट से जिस देट से उनको पद दिया गया है उस देट से उन्हें रेगुलर करके उन्हें रेगुलर वेतन मान कर कितने कर्मचारी है हमारे टोटल जिले से 800 कर्मचारी है और सत्प्रदिस हमारे सारे कर्मचारी आड़ साल पार है जीले के जिले के जो अच्छा कल राश्टिपल्स फोलियो अभियान है वहाँ पे अपनी सहियोगिता दर्च कराएंगे आप नहीं प्रांति आवान के अंतरग से कभी पीछे हटेंगे नहीं और जब तक हमारी मांग पूर्णा तस गवर्मेंट नहीं मांग लेती है तब तक यह आंदोलर अलोर्ट चारी नहीं होगी तब तक हम इस कारेकरा में सहियोग नहीं करेंगे लगातार जो अनवरा चौथा दीन है आज आप संख्या भी देख दिवसी हरता सुरू कर दी गई है इन आशाकारेकरताओं ने पल्स पोल्य कारेकरम का बहिसकार किया है आशाकारेकरता संग की जिलाध्या शूसिला बट्टी ने बताया कि वे पल्स पोल्य के लिए डूटी नहीं कर सकेंगे हम आज ही से बैटे हों, 10 तारिक से हमारी चार सुत्री मांगे है और हunftलेर्टि म्हांगतो है पहली मांगतो है हमारी आशा बैने यो हमारी संग को मान दे अथवाग कलेक्टर रेट पर भुक्तान की जाए ये सरय योगनी बैन अधारवित क्या कर्मचारी का दरата क्या जाए थीसरी मांग है हमारा आशा बैने ये स Genau की राहा सेवे अधी पस्चात दो लाख रुपय हमारी आशा बैन रीजन को पड़ेंगे विलुकुल नहीं करेंगा झाल पर गर इसकार कर रहे हैं WHY अठेटी यह मिनिममाम हमारी 15-16 सुवासा आहें तो टोटल मतलब जो कल जो कारेकरम जो होने वाला है उसका नहीं रहेंगे पूरी आसा बैने हम लोग हरताल में रहेंगे और इसका वाकरी में हम पल्स पोलियों का पहिसकार करते हैं इस पूरे मामले में जब मुखे चिकिस्ता गयों स्वास्त अधिकारी डॉक्टर मनुच पांडर से चर्चा की गई तो उन्होंने कहा कि पल्स पोलियों अभ्यान की सफलता के लिए वैकल्पिक व्यवस्ता कर ली गई है सरकल दीती चरणा पल्स पोलियों गया और एकसे में सभी जितने भी अंगय स्वास्ती बाग के वह रताल पे चले गए सर आसमें कैसी प्रॉपाइब निजर की कुछ आसा हैं हमको सहयोग कर रहे हैं आसाओं का एक बहुत संख्यक तबका जो है हमारे साथ में है तो अपनी सेवाय दे रही है इसके अतरिक्ट हमने पुराने जे एसार जो है सियज जो है और हमारी जो रित्याइड हो गाई है और प्रेक्टाइद ऑगर है यहां कहीं बच्क तो बैकल के वेवस्ता कर ली दयालबिन के व्यास्था अब अर्मेय को विधाइँ कर लिए और यह उन के लिए अभी भी मेरी मुन्स ऑपील है कि ऐसा समय है कि एक राष्टी हित का मुद्दा है बच्चों का जुड़ा हुआ मामला है आने वाले समय में इतना हमने किया तो ऐसा ना करने से कुछ दिक्कते हो सकती है इसलिए मेरे लोगों से यही अपील है कि इस समय चुकि क्रूसियल मेटर है अपने सब गिले से भूल कर राष्टीरित में और बच्चों के स्वास को देखते हुए हमारे साथ हाए और तीन दिन तक पल्स फोलियो में काम करें और वाकी समस्चाओं के लिए बात में भी लड़ाई की जा सकती है बालाहाट काईदी के बीच वारा सुनी रोड परिस्तीद ग्राम डोंगर्या में बंजारी मंदीर के पीछे पहाडी परिस्तीद आदिवासी समाज की कुल देवी माता दंतेवाडी मंदीर में अग्या तत्तोद्वारा मूर्ती को खंडित कर दिया गया है जिससे आदिवा इस घटना की खबर सरपंच लिखनलाल बिशेन को दी गई सरपंच द्वारा पुलिस को खबर दी गई कैसे जानकारी लगी थी आपको यहां सुबे मुझे आड़ बचे जानकारी मतलब मुबाइल पर दी गई कि दंतेवारिन माता के मंदीर में मतलब मुर्ती को चोट पहुँचा गया और मतलब हातों कर सब तोड़ दिये करके तो मैं जानकारी मिलने कवाद यहां पहुँचा देखा काफी लोग यहां मतलब जनसंगा पैठी वी थी उसके वाद था ना गया मैं गेट मेंतलोंाइज मत्रणों तोड़स तोड़ दी है फ्वह जुटीह। ऑफिल के विली बैशा माँशा ऐसा है कि सामनी लीट समाज। मानता है अहां पे धंतवारी माता को yang ada को सब गवाएब व सहंतिंगा निवищ निवाले का मतलब रहा है प्राजा रजवाड़े हुआ यह बहुत निंदनी घटना है एक्षली यह जो मंदीर है माता का मंदीर है हमने अपने पूरवजो से सुना हूँ सुना है कि यह बहुत प्राचीन समय से जब राजा रजवाड़े हुआ करते थे उस टाइम से इस्थल पूजनी है और यहां दंतिश्वरी माता एक सासाथ जो गड़ माता है उनका भी इस्थल रहा है और पुरातन समय में हमने यहां जो जगा एक वन छेत्र हुआ करता था औ और आजादी के पूरस्व यहां के पूजा करते थे किन्तों उनीसो बाहसरी तरह से यहां पर एक छोटा मंदिर को रूप दिया गया और तबसे कि यहां पर नियमित पुजारी के रूप में एक हरु लाल सराटी जी जो है उनको यहने निक्त किया गया था उनके माननों समाज की आस्ता के ओपर एक जहती पहुचाने के लिए जोट पहुचाने के लिए किया गया है घंख मेरा नाम परश्राम पंडरे जै त वह आ यहां एक संस्ता है और मैं यहां का एक जिला कारे मानने कारे का था कि अपने पयोगर और एक पूजा एक हमारी प्रम्परा देविया पुजा और पइले से हम पूजा करते हैं इस पर SGOP लोकेश मारको और वारा स्विनी थाना प्रभारी स्टाउप के साथ मौके पर पहुंचे और जाच सुरू की SGOP श्रीव मारको ने आरोपी पर जल्द कारवाई करने की बात कही अचिए सब्सक्राइब करने करने आरोपी ओना भया आरोपी पर अधार हिआ पर जाच के डी कि बातागे बाता जाए है कि दंते वाड़ा वाड़न मंदिर पर अग्याद बदमास द्वारा मूर्ति को शतिग्रस्त किये हैं आरोपियों के उरुद अपरात पंजीबत का तलास की जाईगी और सक्त सक्त कारवाई की जाईगी तो क्या लग रहा है अधिवाजी समाज का कुल देवी है और यहां पिस अभी किसी वेक्ति पर सक नहीं बता रहा है अब पता साजी करते हैं बहु प्रतिक्षित बालाखाट समनापूर रेल सिवा जीले वाश्यों को वर्तमान में बहाल नहीं हो पाएगी सोसल मीडिया के माध्यम से यहां ख़बर चर्चा में आई थी कि 13 मार्श से बालाखाट समनापूर रेलवे ट्रेक पर ब्रॉडगेज दोड़ेगी जिसका विदिवात सुवारम किया जाएगा लेकिन इस ख़बर पर उस समय विराम लग गया जब रेलवे के वरिष अधिकारियों को रेल मंडल के दोड़ा सुचना दी गई कि पूरा कारेक्रम अब परिहारे कारणों से स्तगित कर दिया गया है आपको बताएं कि बालखाट समनापूर रेल मार्क तक ब्रॉडगेज अमान परिवर्तन का कारे काफी समय पूर किया जा चुका है जिसको लेकर CRS भी निरेक्षन कर चुके है इस रेल्वे मार्क पर इंजन ट्रॉयल भी किया जा चुका है लेकिन बालखाट समनापूर का सफर जीले वाश्यों के लिए अब भी सपना बना हुआ है महिन लामता पांद्रिगज ब्रॉडगेज अमान परिवर्तन कारिय काफी समय से बन पड़ा हुआ है बालखाट जबलपूर रेल से माए कब आरह होगी इसको लेकर रेलवे अधिकारियों द्वारा अब तक तारिक पे तारिक देकर जीले वाश्यों को दिलासा दिया गया इस समद में आउपचारिक चर्चा के दोरान प्रभारी स्टेशन प्रवधनक रविंद्रनात यादों ने बताया कि 13 मार्श के कारेकरम की लिकित सुचना विभाग को नहीं मिली थी केवल सोशल मीडिया में यहां खबर चल रही थी जिसका आज मंडल का मैसेज आने के साथ ही पटाक्षेप हो चुका है चिकिस सको के संगठन आयमे द्वारा MCI के स्थान पर लागू किये गए नेशनल मेडिकल कमिशन के कुछ वरतमान प्रावधानों का विरोध किया जा रहा है आयमे संगठन एनमसी के कुछ प्रावधानों को समाच के लिए बड़ा खत्रा बता रहे है जिसके दोरा पूरे देश में विरोध प्रदेशन किया जा रहा है नमसी के प्रावधाना का विरोध किये जाने को लेकर शनिवार को संगठन द्वारा होटल मलिक आरजुन में एक पत्रगार वारता का आयजन किया गया जिसमें IMA की अध्यक्स डॉक्टर अनिता पारशर ने बताया कि एनमसी ने 6 मैने का प्रस्रिक्शन प्रावध करने वालों को चिकिस सक का दरजा दिये जाने का प्रावधान बताया गया है जो महत 6 मैने की ट्रेनिंग में रोगों का चेक अप कर उन्हें दवाया दे सकता है जो की पुरुनता गलत है जो की चिकिस सक पाँच या दस वर्स्तों की पढ़ाई के बाद ही बन सकते है इसके अलाबा उन्होंने एनमसी के अन्य प्रावधानों पर भी चर्चा करते हुए इस बिल का वीरोध किये जाने की बात कही इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो डॉक्टरों के काफी डॉक्टर्स की और जो समाज के काफी खिलाफ हैं इसलिए हम लोग इसको विरूद कर रहे हैं तो इसकी एक बूरे आल ओबर इंडिया एक रैली शुरू हुई है 25 फर्वरी से और 25 मार्च को ये डैली में खतम होगी करन्या कमारी से शुरू होके डैली में खतम होगी और उसमें डॉक्टर कुछ वहां से चले हैं जो कि साइकल से चले Guide तो यह साइकल रैली एक्चिली और इसमें हम लोग 25 तारिक को जो वहां पर पहुंचेंगे दिल्ली में और इसके बाद में सरकार पर दबाओ डालेंगे कि यह जो इस बिल है इसमें जो कुछ पॉइंट्स हैं उसको वो कट करें प्रिज कोर्स का मतलब यह है किसी भी पैथी का डॉक्टर है चाहे वो हमें पैथी हो चाहे वो बाइर वे देखे हो चाहे कुछ हो वो अगर सिर्फ छे महने की उनको ट्रेनिंग देके वो ऐलो पैथी का इलाज कर सकता है तो यह तो बहुत ही मेरे ख्याल से यह ठीक नहीं है क्योंकि सिर्फ जो पढ़ाई हम लोग 5-10 साल में जाके करते हैं वो कोई आदमी 6 महीने में कैसी कर सकता है और उससे जंदा को नुक्सान ही होने होगा और इसके अलावा उसमें कुछ और पाइंट्स भी है मैं संगटन के सचीव डॉक्टर पंकच महाजन ने बताए कि एनमसी के इन प्रावधानों के विरोध में हनुमान चौक में रविवार सुबस 7 बजे एक साइकल रेली का आईजर किया जाएगा जिसमें उन्होंने सायोग की अपिल की है मैं सभी लोगों से अपिल करना चाहता हूँ कि आप हमारे साइकल रेली में सुबस 7 बजे हनुमान चौक में सायकल लेकर आएं ताकि हम अपना प्रदर्शन और इसके अगेंस्ट फिरोध हम अपना दर्च करा सके तो आप सबसे मेरी अपिल है कि आप सभी हमें सायोग करें एक सास्की स्कूल अमोली में दो मही उत्रश्ट विद्याल लालबरा में जीला सिक्षा अदिकारी निर्मला पठले के दवारा गठित उडन दस्ता टीम के दवारा तीन नकल प्रकरन बनाए गये मांगपूरी के जाने का आश्वाशन मिलने के बाद 19 फरवरी से जारी सहकारी करमेशारे की अनिस्चित कालीन हर्ताल संग ने इस्तगित कर दी है साती निर्धारी समय में मांगपूरी न होने पर पुना अनिस्चित कालीन हर्ताल पर जाने की चेताव निदी है सहकारी करमेशारे की अनिस्चित कालीन हर्ताल संगित होने के चलते अब सोमवार से सभी सोसाइटियों में जड़े ताले खोल दिये जाएंगे और करमचारी सोमवार से पूना कार्या पर लौड जाएंगे आपको बताए कि वेतनमान लागू किये जाने जीला केडर, स्तानंतरन, निती लागू करने सहित राजे सासन के करमचारियों का दर्जा दिये जाने की प्रमुख मांगो को लेकर मध्यप्रदेश सहकारी संस्ताय करमचारी महासंग के आव़वान पर प्रदेश के सभी 59 जीलों में सहकारी करमचारियों ने 19 फरवरी से अनिश्यत कालीन हर्ता सुरू कर दी थी संग द्वारा हर्ताल सगित किये जाने को लेकर की गई शर्चा के दरान मध्यपरदेश सवकारी संस्ताय करमचारी महासंग के जिलाध्यक्ट PC चौवान ने बताई कि सवकारी ता मन्जल ने उनकी सभी मांगे पूरी किये जाने का आस्वासन दिया है यदे निर्दारी समयाव वदी में संग की मांग पूरी नहीं की जाती तो संगध्वारा पुना अनिस्चित कालिन हरताल वा उग्रदेशन सुरू कर दिया जाएगा प्रदेश की अनुसंसा और प्रदेश में बेठे मुकिया हमार पतिने ती मंडल साहिकारिता मिनेश्टर और अपने शिवराजसी चोहान जी मुक्मांत्री महदाईज से भेट वारता में हमारी जो त्रेशुत्री मांगे रखी गई थी उनमें उनकी पूर्ण पहुमत और सहमाती के द्वारा उनने अधिकारियों को आदेश निर्देश देचुके हैं आदेश प्रापती तक यह हड़ताल पूरे प्रदेश के इनकावन जिले के हड़ताल इस्थगित की जाती है अगर इस बीच ऐसा कोई सार्थक परिणाम कर्मचारी हित में नहीं है और जूटे वादे किये गए तो फिर से यह इनकावन जिले का कर्मचारी साहिकाईता कर्मचारी फिर से उगरूप जिला गडवाल समाच की बैटक शनिवार को पुराने राममंदीर परिशर में आई जित की गई इस बैटक में सरोसम्मती से फैसला लिया गया कि 18 मार्च को हिंदू नव वर्स पर गडवाल समाच द्वारा गूड़ी पाडवा पर मनाय जाएगा और राममंदीर निर्मान को लेकर रैली भी निकाली जाएगी साथी देवी जागरन का कारिक्रम भी होगा वरिष्ट जन्नों माताओं वहनी को लारा एक एथिहासिक निर्णे हमारे गडवाल समाज के द्वारा लिया गया इस गड़ा हिंदूत पर उको मनाने का हमारे गडवाल समाज का एक ही मकसद है कि समाज में एकता भाईचारा और सत्वावना हमेसा बनी रहे वर्तमान में गडवाल समाज नगर उपात्यक्ष और हिंदू नौवर्ष जो गडवाल समाज के द्वारा गुड़ी पड़वा पारो पर हिंदू नौवर्ष मनाया जाना है हिंदू रिती और शब्यदा के अनुसार चैत्र सुक्ल की जो तिथी है वो प्रथम आती है साली वहां सक 1940 इसमें प्रारम हो रहा है और हमारा जो विक्रम शवुवत होता है वो सन 2075 मार्च 2018 से स्टार्ट हो रहा है गड़वाल समाज दौरा एक पहल की जा रही है कि हिंदू नौवर्ष गुड़ी पड़वा परो पर हम लोग हिंदू नौवर्ष मनाने जा रहे है इसका मुख्यू देश से समाज में एकता, अखंडता, भाईचारा और बागी सभी चीजों को करिणापूर छेतर में परसवाड़ा में सिंगारी नाला के पास एक यूवक की अधजली लास मिली थी यूवक कमलेश खरे पॉलिकेगनिक कॉलेज का छात्र था इस समन्द में प्रभारी अतिरिक पुलिस अधिक्षक विजय डावर से चर्चा की गई तो उन्होंने बताया कि यहां मामला प्रतम दुरुष्टी हत्या का प्रतित होता है इस मामले का जल्द खुलासा किया जाएगा पाँच साड़े पाँच बजे के आसपास और उसके बाद यह नहीं लोटा तो इसके घरोंने जब इसके तलाशी शुरू की तो इसकी अधिजली बोडी सिंगहरी नाला जो पड़ता है उसमें मिली थी प्रथम द्रिष्टिया चुकि उसकी हत्या करना प्रतीत होता है और इसी को देखते हो उसमें अपरात कर्मांक चालिस ओबलिक अठारा पंजीबत कर लिया गया था अभी विवेजना जारी है अग्यात आरोपिय के तलाश पुलिस कर रही है और हक्तिया किन कारणों से की गई है इसके पिछे क्या कारण है और लड़का वहां क्यों गया था इन सभी बिंदों पे जाच की जारी है और जल्दी ही इस पुरा मामले को प्ला सकिया जाएगा सेवा भरती बालाहर्दवारा मानो कल्यांत की मंसा से स्वास सिवर्यों का आयजन किया जा रहा है देवजी नेत्राले जबलपूर के सायोग से शनिवार को लिंगा में निशुलक नेत्र और दिव्यांग सिवीर का आयोजन किया गया इसमें बहुने 200 नेत्र रोगी और 30 द आउपरेशन के लिए जबलपूर विजवाने की वेवस्ता की गई पंजियन हो चुका है जिसमें की हमें मुतिया बिन के 40 से 45 मरीज मिले जिनको मैच्वर हैट्रेक था मुतिया बिन उनके आखों में दूर की चीज़ें उनके दिखाई नहीं देती हैं जो मुतिया बिन के लक्षन होते हैं तो उनको आज हम अपने बस के माध्यम से देवजी न ले जा रहा है जहां पर उनका निशुल करूप से मुतिया बिन का ऑप्रेशन किया जाएगा और उन्हें दवाईयां चश्मा आधी वित्रण करने के बाद उन्हें उनकी उनकी के स्थान पर जहां शिविर स्थल है वहां तक छोड़ा जाएगा उनके गाउं में और इसके हमें कुछ प्रेटीना के केस मिलें परदे के किसी को काचिया मिन की समस्या थी किसी को चश्में इत्यादी की समस्या थी कि नेत्र सिवीर में अभी तक करीबन दो ओने दोसों से दोसों लोगों को परिक्षन हो चुका है जिसमें 40 से 45 हमें चिनीत मरीज मिले हैं जिने आज हम जवलपूर बस द्वारा लेके जा रहे हैं देवजी नेत्राले की बस यहां कुस देर में पहुंच रही है चार-साड़े-चार बजे के आसपास यहां से उनको ले जाये जाएगा अकल वहाँ पर उनका आप्रेशन होगा वाफसी पर सो सुबह बस यहां पर उनको लेके वाफसी आईगा और उनके परिवारों लोग हो चुका है करि緩 gotta दो सोग लोगों का चेकप हुआ है और ये विकलांगी चिवीर भी लगाया गया था उसमें भी चेकप चालू है भी लोग आई रहे हैं 30-40 लोग उसमें आये हैं और दो लोगों को ट्रासीकल दी गई है और तीन लोगों को मैसाकी दी गई है और तीन लोगों को करने अंतर दी गई है सोमवार से शुरू होने वाली इस अनिश्चित कालीन हर्ताल की रूपरेका बनाने के लिए शनिवार को जिला सवकारी केंद्री बैंक में संग की एक बैठक का आयजन किया गया था जहां सात्वे वेतनमान की मांग को लेकर शोमुआर से अनिशित कालिन हर्ताल की रूप रेका बनाए गई थी लेकिन इस बैठक के दोरान ही बैंक महाप्रबंदक पियस धनवाल सहकारिता उपायुक्त आलोग दुबे ने बैठक में पहुंच कर संग की मांग पूरी किये जाने की सुचना दी साथी संग के अध्यक्ष आशिश मिश्रा को जूस्पिला कर सोमुआर से की जाने वाली अनिशित कालिन हर्ताल समाप्त करने की बात कही मांग पूरी होने पर संग द्वारा की जाने वाली या हर्ताल स्तगित कर दी गई है इस पूरे मामले पर की गई चर्चा के दरान जीला सहकारी केंद्री बेंक के संग के अध्यक्ष आजी समिस्तरा ने बताया कि शासंद्वारा सहकारी करमचारियों को एक जनवरी 2016 से साथवा वेतन्मान दिये जाने की घोशना की गए थी लेकिन सहकारी बेंक के कर्मचारियों को सात्वा वेतनमान लागुन नहीं किया गया था जिसके विरोध में 26 परवरी को एक दिश्य सांकेतिक हर्ताल के बाद 12 मार्च को अनिस्चित कालिन हर्ताल की चेतावनी दी गई थी वर्तमान में शाषन द्वारा उनकी मांग विदान सबा के बाद पूरे किये जाने का आस्वासन दिया गया है जिसके चलते 12 मार्च से सुर्य होने वाली अनिस्चित कालिन हर्ताल इस्तगित कर दी गई है सर आईये सर जिए मेरा आच सर पीनी रहा है जब सकनी पिलागे जब तक नहीं पिलागे जब अजब सब पारे क्या है सर आप लोग की हड़ता ले थी और आज पिलकुछ सकारात मत पहला है क्या आप इससे संतुष्ट शाशन ने उसरे समस्ट शाष्टी उभागों को एक एक सोला से साथ्व वेतनमान गोशित किया था और उसने निगम मंडोर हम बैंकों को इस अधिकार्ट से वंचीत रखा था क्यूकि हमारा बैंक सारी योग्यताय पून करता है और हमारा पस्ताओ, हमारे महाप्रदंदक मौदय के माध्याथ से उपंजियक मौदय के माध्याथ से सायुक पंजियक मौदय के माध्याथ से बोपाल और चुपा था और पंजियक मौदय के पास लंबित था राध गिनान सब कोई मोड़ना है नहीं हुआ था इसी संबन में हमने 26 तारिक को एक दिन का सांकेती कावकाश लेकर शाशन को चेताया था और 12 मार्ट से हमारी अनिश्रीत कारी भड़ताल थी लेकिन जो कल फेडरेशन का प्रतिनी मंदल माननी अपीयर्स और प्रेटिव से मिला वहां पे रजिस्टार और अम्द अपेक्स पै इस पूरे मामले में मांग पूरी किये जाने की पुष्टी, बैंक महाप्रबंदग, पियस धनवाल और सहकारिता उपायुक आलुप दूबे ने की है जो प्रदेश इसे की बैंक करमचारी हरताल के ते किस परकार के नेना आया है और किस परकार से भी आप मुख की बात दूब जो प्रदेश इस्तर पे माननी सेकारिता मंत्री मोदे, प्रमुक सचीव सेकारिता है, यो माहासंग के मद्दी में चर्चा जो होई है, उसमें कुछ नायोचित मांगे हैं, खासकर बैंक करमचारीों के लिए सातोब वेतरमान का मुद्दा प्रमुकता से था, उसमें ये कह करमचारी उनकी भी कुछ मांगे नयायोचित थी, उसमें भी कमिट्मेंट किया हुआ है, वो मांगे भी उनकी मान ली जाएगी, प्रमुक मांग एक ये थी, कि इनका संभर्ग बनाया जाए, और आपस भी इनका ट्रांसपर किया जाए, और एक उनका बेतरमान करें, तो संभवता ये मांग मान ली गई है, चुकि अभी लिखित में आदेश हमको प्राप्त नहीं हुआ है, इसलिए बहुत ज़्यादा उसके बोला जाना संभव नहीं है, बालागाट के जो करमचारी यहां पर बेठे हुए है, उनके मेरी बात हुईती है, अभी उनका उनका केना ऐसा तक उनको अभी उनके माहासंग ने लिखित में नहीं कहा है, इसलिए अभी हम बेठे हुए हैं, और हम अतिसीगर बताएंगे, तो चुकि प्रदेश इस्तर से नेने हो चुगा, माहासंग ने हरताल खतब कर दी तो उनके पास में भी यह मेसेज आते ही होग अंतराश्ट्य महिला दिवस के उसर पर नूतनकला निकेतन में 8 मार्च से विभीने कारेक्रमों का आयजन जारी है, इसी क्रम में शनिवार को महिलाओं द्वारा सांस्कृतिक कारेक्रम की प्रस्तूती दी गई, जिसमें महिलाओं ने एकल और सामोईक नुर्त्य की रंगम कारेक्रमों कारेक्रमों काराविस आपे चोटिया, तुनकरे मुख कर तोन दिया, न के चौटिया पोसा काजी तुबे जंना घंडा तून जा न सट न दिया तून दिया वो तिन मेर भखर रख्ये मुख मेरे जब अबर देरा मेरे सियां जिस्टेया तुने ने जब अबर देरा मेरे सियां जिस्टेया तुने ने जब अबर देरा सुभान जिस्टेया तुने ने जब अबर देरा मेरे सियां जिस्टेया तुने ने जब अबर देरा ओचित हमाये, वालाश हमाये, में राते दर्लाश कहा में मैं अरिप थैवा अमक्रा हमाये, में आछिट हमाये, में आढ़ाश कहता हमाये लगर के भाजपा कारेले में शरीवार को भाजपा पिछड़ा वर्ग मुर्चा का प्रसिक्षन वर्ग कारेक्रम का आयजन क्या गया जिसमें भाजपा जिलाध्यक्ष रमेसरंगलानी, संगठन के जिलाध्यक्ष विजय खेरे भाजपा महमंत्री सीव जायस्वाल सेת समस्त 17 मंडलों के पदादिकारी शामिल हुए बात्पा महामंत्री श्री जैश्वाल ने कहा कि आज पिछड़ा वर्ग मोर्चा का प्रसिक्षन कारेकरम का आईजन किया गया है जिसका मुख्य उद्देश कारेकरताओं में उर्जा का संचार करना है ताकि वे बूत उस्तर पर जाकर मजबूत इसे पार्टी के हीत में काम कर सके महीं पिछड़ा वर्ग मोर्चा के जिलाध्यक श्री खेरे ने अपने विचार कुछ इस प्रकारवेक्त किये जिले इस तर पर चल रहा है और इसके बाश्री खेरेकरता वर्चार कर सके जिले इसतर पर चल रहा है और इसके बश्चात हम मंडल इस तरवे भी इसका प्रस्टिक्षन कारक्रम होगा इसी के तहट आज पिछला वर्ग मोर्चा बालागाट का है प्रस्टिक्षन कारक्रम आयुजित किया गया है जिसमें संगठनात्मक विश्यों पर अलगलग विश्यों पर बात रखी जा रही है लोगों को मार्दस से हमारे कारक्रताओं को प्रस्टिक्षन दिया जा रहा है और संगठन को प्रतिक मददान के इंदर तक कैसे मजजूद बनाये प्रतिक पंचायत इस तरते के संमीती का गठन हो और सारे पंचायत और मद्दान के इंदरे के गठन के से शक्ति संजीत कर मंडल हमारा मजगूत हो इस तरह से भारति जिनता पार्टी के विश्प्रश्वावर्चा का जिला वर्ग पर सिक्षन चल रहा है जिसमें भाजप्पा मिशान राष्ट पर्थम का पर्थम चल रहा है शेकान आपका सोशल मेडिया डिजिटालाइजेशन और मेडिया आईटी के कारे के बारे मता जाएगा भारती जनता पार्टी वर्गम उर्चा में जो भारती जनता पार्टी की घुमी का के बारे में चर्चार सबकासा सबकाविकास सम्बत में कारेकरतों को लालबर्राम में 11 मार्च को राश्ट्रिय पल्स पोलियो अभ्यान के दूसरे चरण में सुन्ने से पांच वर्स तक के 19,000 से अधिक बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। लालबर्रा बलाफ में इस कारेकरम के लिए 6 सेक्टर बनाए गया है। मैदानी अमले के हर्ताल पर चले जाने से अंगनवारी कारेकरताओं की मदद ले जारी है। कल राष्टि पोल्यो मुलन के कारेकरम का दूसा चलाण है। पहला वाला चल्ड जो है, जन्मरी मा के 18 तारुप पर हो चुका था। ये कल दूसा चल्ड है और दूसरे चल्ड में जैसे हर बार होता है। 147 बूथ बनाये गया हैं हर गाव में के बूथ बनाया गया है 131 बूथों में 33 बूथ जो है ये टीम के हैं और दूसरा वी वारी टीम जो है उसके अंठावन है और तीसरे सी टीम जो है जो घरगर सूर से ही पिलाएगी इस कारेक्रम को कोई बाधित ना हो सुचारू रूप से चले इस मकसद से पूरे आंगनवारी कारेकरता जो हर गाव में विद्वान है सभी आंगनवारी कारेकरताओं को उपर से नियोदेशित किया गया है किया जा रहा है अन्रोद भी किया जा रहा है कि हर गाव की आगनवारी कार करता अपने गाव के बच्चों को पोलियों के गवाब राबर पिलवाईगी। कल हर भूद पर बूद पर बूद जए गी जो बीबूद है बीबूद की आगनवारी कारकाद आपने अपने बूदों में पिलवाएगा तो लालवरा के शाष्क्य ओ महविद्र दाले में 10 मार्च को वार्सिक्ष ने सम्मेलन का आयजन किया गया केबिनेट मंत्री गवरी शंकर विशेन, जिला पंचायत अध्यक श्रीमती रेका विशेन की प्रमुख उपस्तिती में आईजीत इस कारिक्रम के दौरान ललित कला सामोही गती विदिया अलावा सांस्कृति कारिक्रमों का आयजन भी किया गया इस विद्यानेट पढ़ने आते हैं, आपको कुछ बातों की जहनकरी हैं, यदि हमने उच्छा के लिए अपने आपको फोकस किया और लख्शा मेना करके मागे बुढे रहे हैं, तो बढाई के पूरा प्रश्ता आज मत्मुद्दिस की सर्काराइए। वाह को कारे आजमे आगई हैं, आपकी बहेरें, आपके भाई, आपके परशित हैं युद्दशिवी में, बायूए में, उनको बोड़ के परिचे में 75-85 का रहना होगा, सब्सक्राइब करना होगा जो पंचाइब पंचाइब करके बोड एक्साम पास करेंगे और मेडिका लायाइटी उच्छा करी पड़ने जाएंगे उनकी सारी पीस बदोदे से सब्सक्राइब हमने आये के बंदल को में कम किया आए आप लोग ही मेरा आप से निवेदर है कि बड़े मुष्किल से कालेज खुला है कोई भी बात पुर्ट मेरा कुछ नया कुछ करने के लिए बहुत मेहनद करना पड़ता है तो मेरा ऐसा मानदा है कि आप लोग अच्छी शिच्छा जी समय जाएशा सरकार की अजना हो या सरकार के प्रोट सार करने का काम हो वो किसी प्रतार की किसी कमी नहीं है अभी कालेज में बच्चे उपस्तित नहीं होते हैं इसकी लिए सरकार में और क्या दो वोती है तो आपको इस स्मार्ट वे बिला हुगा मिला किनी मिला बताओ, मिला नहीं मिला, मिला है तो देखिए अबी तरकार हमारा शिक्षा के छेत्र में मंचिया सबढ़े, सारी सुरिधा दे लिए, कोई ऐसी कमी नहीं है, अब हमारा कामे है, कि हम कितना इंटेस्ट लेते के, अब उसका कितना सब्सक्यों करते हैं, अब तो जहां स्मार्टफोन आजा, अब उसमें देखिए, जो फोल है, यह हमारे लिए बहुत प्प्पियों के भी है, और हमारे लिए मुक्साल ताय अभी है, तो हम लोग अभी, जो हमारे लिए कितना करक्या है, तो हम स्मार्वी खुष्टार कुसाल नह्रीच हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है दिनी आर्गश्म थेरी किरी नी कहानी है तुझ जारी पंद आने चलते चलते एक नजर आज की हेंड लैंस पर एक बार फिर रविवार को पल्स पोली अभ्यान का दूसरा चरन जिले में एक लाग ब्यास्ती हजार बच्चों को पिलाए जाएगी दवा स्वास विभाग के तीन संगटनों की हर्तान ले बड़ाई समस्या सिये शेमों ने कहा कर ली गई है वेकलफिक व्यवस्ता डोंगरिया इस्तीत आदिवासी समाज की कुलदेवी के मंदिर में असमाजिक तत्वने की मूर्ति खंडित आदिवासी समाज में भारी आक्रोश जिले वाश्यों की फिर टूटी आस बालागार समनापूर्टेंड का सुभारम कारिकरम हुआ स्तगित सोशल मीडिया पर रेल मंदल के माध्यम से कारिकरम हुआ ता फ्लैक्स सोशल मीडिया में ही कारिकरम में लगा विरा बारवी की परिक्षा में धराय पाच नकल्ची बीस हजार से अधीक परिक्षारतियों ने हल किया अंग्रेजी और संस्कर्थ का परचा और इंडियन मेडिकल एसेशेशेशन द्वारा एनेमसी के प्रस्ताओं के विरोध में रविवार की सुबह निकाली जाएगी साइकल रेली तो इन सभी समाचारों को विस्तार से जानने के लिए लॉगिन कीजिए हमारी वेबसाइट बालगाट एक्सपेश डॉट इन पर एते हास तक के कुछ समाचार कुछ नए समाचारों के साथ फिर से होगी आफसे मुलाकाट तब तक के लिए दीजे जज़त नमशकार